दिल्ली में मई के महीने की शुरुआत से ही मौसम में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है और कभी मौसम सुहाना हो जाता है तो कभी भीषण गर्मी लोगों को परेशान करती है। लेकिन अब आगे आने वाले दिनों में मौसम को लेकर के क्या स्थिति रहने वाली है, इसी पर हमारे संवाददाता कुणाल शर्मा ने मौसम वैज्ञानिक से खास बातचीत की है। देखिए रिपोर्ट में।
राजधानी दिल्ली में लगातार मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। बीते कुछ दिनों पहले की बात करें तो मौसम सुहावना बना हुआ था, लेकिन अब दो से तीन दिनों से लगातार भीषण गर्मी लोगों को झेलनी पड़ रही है। और इसी बीच अब आगे की क्या स्थिति मौसम को लेकर रहेगी, इसी पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं मौसम वैज्ञानिक कुल, कुलदीप श्रीवास्तव जी, उन्हीं से हम बात करते हैं। सर, लगातार मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है, आगे की क्या कुछ स्थिति रहने वाली है मौसम को लेकर?
देखिए, आगे अगर रेनफॉल की बात करते हैं तो अभी हमारे पास आज और कल आ, रात के टाइम में या शाम में हल्की फुल्की बूंदाबांदी और लाइट रेन दिल्ली एनसीआर में हो सकती है, तो वो रात के समय में थोड़ी सी राहत रहेगी, लेकिन वो भी आपके पास टेम्परेरी, क्योंकि रेनफॉल आपका 10 15 20 मिनट होकर के फिर आगे की तरफ कम चली जाती है। जो दिन का है वो तापमान आपके पास अड़तालीस, अड़तीस से लेकर के उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक अगले दो दिनों तक बना रहेगा। उसके बाद फिर फर्दर राइज करेगा और नौ दस तारीख तक लगभग चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाएगा। तो कह सकते हैं कि अगले तीन से चार दिनों में तापमान बढ़ा रहेगा और लगभग चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचेगा। साथ में देखेंगे चूंकि शाम रात में हल्की फुल्की बूंदाबांदी दिल्ली एनसीआर में हो रही है, उससे नमी बढ़ रही है, तो वो जो नमी बढ़ी रहती है उसका प्रभाव दिन में भी हमारे पास रहता है। तो टेम्परेचर ही बढ़ा हुआ है, साथ में नमी भी बढ़ी हुई है, तो इससे जो अनकम्फर्ट लेवल है वो हमारे पास बढ़ा रहता है और जितना टेम्परेचर है उससे ज़्यादा गर्मी महसूस होती है।
सर, इस वर्ष देखा जा रहा है कि लगातार मौसम कभी सुहावना बना हुआ है तो भीषण गर्मी भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसा मई और जून के महीने में कई वर्षों बाद देखा जा रहा है। अगर हम मानसून की बात करें तो मानसून का क्या कुछ रुख देखने को मिल रहा है?
देखिए, जो इस बार मई में हमारे पास टेम्परेचर कम रहे उसकी वजह वेस्टर्न डिस्टर्बेंस रहे। पांच western disturbance north west India और प्लेन्स में साथ साथ दिल्ली एनसीआर में प्रभावित किया था, तो इसके चलते मई का हमारे पास काफ़ी कंफर्टेबल रहा था और जो एवरेज मैक्सिमम टेम्परेचर है वो 36.8 डिग्री गया था, जो कि कहेंगे कि 36 सालों बाद सबसे कम गया था। उन्नीस सौ सतासी में हमारे पास 36 डिग्री गया था, तो छत्तीस सालों बाद ऐसा गया था। उसकी मुख्य वजह वेस्टर्न डिस्टर्बेंस थी। जहाँ तक कि मानसून ऑनसेट की बात है तो दिल्ली में नॉर्मल डेट उनतीस जून होती है, उसके आसपास आने की संभावना बनी रहती है। लेकिन चूंकि अभी हमारे पास केरला में ऑनसेट नहीं हुआ है तो पहले मानसून का ऑनसेट केरला में होता है, उसके बाद नॉर्थ की तरफ शिफ्ट करता है और लगभग एक महीना दिल्ली तक पहुंचने में लगता है।
क्या दो से तीन दिनों तक हल्की फुल्की बौछार जो है बारिश की वो देखने को मिल सकती है और उसके बाद क्या कुछ स्थिति रहेगी दो से तीन दिनों बाद?
देखिए, दो आज रात में या शाम में और कल भी हमारे पास हल्की फुल्की बारिश हो सकती है दिल्ली एनसीआर में और जिस जो लगभग अमाउंट कहेंगे लाइट रेनफॉल की कैटेगरी में आ सकता है। आ, लेकिन उससे आपका टेम्परेचर में कोई खास चेंज नहीं होगा। जो टेम्परेचर अड़तीस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड है वो दिन के समय में रहेगा, क्योंकि रेनफॉल एक्टिविटी जो एक्सपेक्टेड है मोस्टली मैक्सिमम टेम्परेचर आने के बाद रहेगी।
तो सर, इस बार जिस तरीके से मई और जून के महीने में बारिश की बौछार हो रही है तो मानसून भी जल्द दस्तक दे सकता है?
देखिए, मानसून का जो सिस्टम है वो पहले केरला में हमारे पास ऑनसेट होता है और फिर उसके बाद जो हवाओं की दिशा में चेंज होकर के जो पूर्वी हवाएं दिल्ली एनसीआर में पहुंचती हैं, जो कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश से होती हैं और नमी भरी हवाएं बंगाल की खाड़ी से लेके आती है, तब उस समय ऑनसेट की सिचुएशन हमारे पास बनती है। वो लगभग उनतीस जून या लास्ट जनवरी जुलाई के फर्स्ट वीक में रहती है, तो तब तक हमें वेट करना पड़ेगा।
तो बिल्कुल जिस तरीके से मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है तो आगे का अब मौसम वैज्ञानिकों द्वारा यही अनुमान है कि दो से तीन दिनों तक हल्की बौछार दिल्ली के कई हिस्सों में देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर तापमान की बात करें तो 38 से 40 डिग्री तक ये तापमान दिन के वक्त बना रहेगा और, और साथ ही अगर हम मानसून की बात करें तो मानसून जून के आखिरी या फर्स्ट जुलाई तक भी दिल्ली में देखने को मिल सकता है। कैमरा पर्सन अनिल चौरसिया के साथ कुणाल शर्मा, total news delhi.